Welcome back to my channel Deepa Stitching Tutorials. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ halter neck ब्लाउज़ की कटिंग एंड स्टिचिंग। तो गाइज़ पहले आपको क्या करना है, अपने ब्लाउज़ की मेज़रमेंट लिख लेना है एक डायरी में। यहाँ पे मैंने लाइनिंग लिया है डेढ़ मीटर और मैंने मेन फैब्रिक लिया है। तो हम पहले ड्राफ्टिंग करेंगे लाइनिंग पे। तो लाइनिंग को हमने इस तरह से रखा है डबल फोल्ड में, बाकी एक्स्ट्रा लाइनिंग हमने फ़िलहाल फोल्ड कर दिया है। नीचे की ओर से ड्राफ्टिंग स्टार्ट करेंगे। रेडी लेंथ में दो इंच प्लस करेंगे क्योंकि ये बेल्ट ब्लाउज़ है, नॉर्मल ब्लाउज़ में डेढ़ इंच प्लस करते हैं, तो मैंने यहाँ पे दो इंच प्लस किया है। पूरे ब्लाउज़ में हम पट्टी नीचे की ओर फोल्ड करेंगे अलग से, वो अच्छी एक अलग फिनिशिंग देती है। उसके बाद halter neck ब्लाउज़ में हम सात इंच का शोल्डर लेंगे। शोल्डर हमें इसमें पूरा लेना होता है, जैसे कि कॉलर वाले ब्लाउज़ में लेते हैं सेम उसी तरीके से, क्योंकि halter neck भी एक कॉलर ब्लाउज़ ही होता है। तो उसके बाद हम आर्मोल लेंगे, तो मैं आर्मोल यहाँ पे ले रही हूँ साढ़े छः इंच पे। उसके बाद आपको चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है, जो भी आपका चेस्ट का मेज़रमेंट रहेगा। मैंने यहाँ पे चौंतीस के हिसाब से लिया है साढ़े आठ इंच, तो आपको भी इसी तरीके से लेना है मेज़रमेंट। चेस्ट का फोर्थ पार्ट करना है। अब नीचे की ओर से भी हम उतना ही लेंगे जितना हमने ऊपर लिया है चेस्ट का, क्योंकि कमर का कोई मेज़रमेंट हमें यहाँ पे अभी नहीं लेना होता है। डेढ़ से दो इंच आपको एक्स्ट्रा मार्जिन लेना है। अब यहाँ पे हम नेक की ड्राफ्टिंग करेंगे। तो जो नेक की चौड़ाई है वो मैंने पौने तीन इंच ली है और जो लंबाई ली है वो साढ़े छः इंच पे ली है मैंने। और इस तरीके से एक बॉक्स बना के हम रेडी कर लेंगे। गाइस आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस करें और आप इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो नीचे की ओर से मैंने साढ़े तीन इंच पे मार्क किया है। अब यहाँ से हम सीधा इंची टेप रखेंगे और वेस्ट पॉइंट लेंगे। वेस्ट पॉइंट अगर आपको निकालना नहीं आता है तो चेस्ट का फोर्थ पार्ट प्लस एक इंच करके आप ले सकते हैं वेस्ट पॉइंट। ये बेल्ट पट्टी ब्लाउज़ है, मैंने साढ़े नौ इंच पे लिया है वेस्ट पॉइंट और उससे एक इंच नीचे मैंने प्लेट डाली है और इस साइड की प्लेट मैंने डेढ़ इंच के गैप पे डाली है। फिटिंग वाली साइड से हम दो इंच के गैप पे डालेंगे और ये आर्मोल वाली प्लेट भी हम दो इंच के गैप पे डालेंगे। जितनी भी प्लेट डलेंगी वो हमारी वेस्ट पॉइंट से ही डलेंगी। बैक आर्मोल का शेप देना है डेढ़ इंच के गैप पे, उसके बाद हाफ इंच के गैप पे फ्रंट वाले आर्मोल का शेप देना है। बाकी सभी प्लेटों के बारे में मैंने आपको बता दिया है। अब यहाँ पे मेन जो इसमें चीज़ है वो halter neck है। इसमें नेक के बारे में ज़्यादा डिटेल में आपको देखना है। तो यहाँ पे मैं बनाने वाली हूँ जो नेक का शेप, उसके लिए मैंने सवा इंच पे निशान लगाया है। और उसके बाद क्या करना है, ऊपर की ओर आपको साढ़े चार इंच की लेंथ बढ़ानी है और इस साइड से भी साढ़े चार इंच की लेंथ आपको बढ़ानी है। लंबाई चौड़ाई में आपको साढ़े चार इंच एक्स्ट्रा लेना है मार्जिन। तो मेन चीज़ इसमें यही है जो halter neck का रहेगा, आपको एक्स्ट्रा ऊपर कपड़ा लेना है जो कि सवा चार या साढ़े चार तक आप ले सकते हो। उसके बाद जैसे नीचे की ओर से मैंने सवा इंच लिया है, ऊपर की ओर हम एक इंच लेंगे। अगर नीचे की ओर हमने डेढ़ इंच लिया है तो ऊपर की ओर हम सवा इंच लेंगे। इस तरह से आपको लेना है। अब यहाँ से इस तरह से शेप देना है। जो भी आप शेप बनाएंगे, तो मैं यहाँ पे इस तरह का शेप बना रही हूँ, मटके शेप का। तो मैंने यहाँ पे मटका शेप दे दिया है इसका, नेक का शेप इस तरीके से। फ़िलहाल हम इसे ऐसे ही ड्राफ्ट कर रहे हैं, हम बाद में ना इसे पेस्टिंग पेपर पे बनाने वाले हैं। तो फ़िलहाल हमने इसकी ड्राफ्टिंग कर दी है। अब आपको जो कटिंग करनी है ना, वो बाहर वाले निशान पे करनी है। नेक की कटिंग अभी हमने नहीं करनी है, बाहर बाहर आपको निशान पे कटिंग करनी है। अब उसके बाद हम हाफ इंच इस तरह से लेंगे और शोल्डर डाउन करेंगे। तो यहाँ पे आपको निशान लगाना है। फ़िलहाल इस शोल्डर पे कटिंग नहीं करनी है, कटिंग मैं आपको बाद में बताऊंगी कब करनी है। तो फ़िलहाल हमने इसकी फ्रंट पार्ट की कटिंग कर ली है। अब बैक पार्ट की कटिंग करने के लिए बैक साइड का जो हम निकालेंगे पार्ट, वो बंद साइड से निकालेंगे और ये वाला पार्ट जो है ना वो इसे फोल्ड कर देंगे। फ़िलहाल हम जो हमने एक्स्ट्रा लिया है ना उसे हम फ़िलहाल फोल्ड कर देंगे। यहाँ से आपको फोल्ड करने के बाद इस तरह से रखना है। यहाँ पे हम बैक पार्ट निकालेंगे। एज it is आपको मार्क कर लेना है क्योंकि बैक पार्ट हम बंद साइड से ही निकालते हैं और बैक पार्ट आपको नॉर्मल ब्लाउज़ की तरह ही निकालना है, कोई चेंजेस नहीं होगा। अब यहाँ पे रेडी लेंथ में एक इंच प्लस करेंगे क्योंकि फ्रंट में हम ज़्यादा लेते हैं तो हमें कम करना होगा। बैक पार्ट की चौड़ाई लंबाई दोनों ही कम करनी होती है। जैसे इस ब्लाउज़ की रेडी लेंथ तेरह इंच है तो मैंने चौदह इंच पे मार्क किया है। उसके बाद सीधा इस तरह से एक निशान लगा लिया मैंने। अब एक इंच हमने चौड़ाई भी कम करनी है। क्यों करनी है? क्योंकि बैक में हमारी दो प्लेट होती हैं, फ्रंट में चार होती हैं। फिर फ्रंट का जो पार्ट है वो छोटा हो जाता है और बैक का बड़ा, तो हमें पहले से ही उसको पहले से ही हमने छोटा कट करना है। तो चार इंच पे और पाँच इंच हमने लंबाई ली है प्लेट की। अब यहाँ पे नेक की चौड़ाई रखेंगे पौने तीन इंच बैक वाले नेक की, जैसे हमने फ्रंट में रखी है। हाफ इंच हमने इसकी गहराई देनी है बैक वाले नेक की, सिर्फ हाफ इंच देनी है, इससे ज़्यादा नहीं देनी है। उसके बाद एक इंच हमने शोल्डर को डाउन करना है। अब इसकी कर देंगे कटिंग। तो बैक पार्ट हमारा सिंपल है, कोई भी इसमें चेंजेस नहीं है। अब यहाँ से हाफ इंच तिरछा कट करना है। क्यों करना है वो मैं अभी बताऊंगी आपको। हाफ इंच हमने यहाँ से तिरछा कट करना होता है। जब आप प्लेट डालेंगे ना तो ये कोना निकल आता है, तो ये चीज़ ना हो आपके साथ तो आपको पहले से ही कट करके निकाल देना है इसे। अब आप प्लेट डालेंगे तो बिल्कुल स्ट्रेट आने वाला है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको शोल्डर डाउन है वो भी कट करना है, सिर्फ बैक पार्ट में। फ्रंट पार्ट में अभी हम शोल्डर डाउन नहीं करेंगे। यहाँ से आपको आर्मोल की कटिंग करनी है फ्रंट वाले पार्ट में। गाइस ये स्लीवलेस ब्लाउज़ है। अब हम क्या करेंगे, इसको जो मेन फैब्रिक है ना इसको हम डबल फोल्ड में रखेंगे। बंद वाले को बंद साइड से निकालेंगे और ओपन वाले को ओपन साइड से। गाइस यहाँ पे आपको एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेते हुए कटिंग कर देनी है।
तो यहाँ पे मैंने एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेते हुए नॉर्मल ब्लाउज़ की तरह कटिंग कर दी है। अब यहाँ पे हम लाइनिंग को इसके ऊपर रखेंगे। चारों तरफ से इसमें हम सिलाई लगा के कच्चा कर लेंगे, चारों तरफ से इस तरह से। अब जो इसका एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे भी हम कट करके निकाल देंगे। बैक पार्ट को लेंगे, इसके ऊपर लाइनिंग रखा, इसे भी चारों तरफ से हम सिलाई लगा के कंप्लीट कर लेंगे। बिल्कुल चारों तरफ से सिलाई लगा के एक्स्ट्रा कपड़ा हमने कट कर दिया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो मेरे यहाँ फ्रंट के दोनों पार्ट रेडी हो गए हैं लाइनिंग अटैच करने के बाद। बैक पार्ट को फोल्ड करेंगे, सेंटर पे मार्क करेंगे। सेंटर पे मैं इसमें डिज़ाइन बनाऊंगी, तो आपको क्या करना है, डबल फोल्ड में आपको बुकरम लेना है। तो इस तरह से हम इसमें पान की शेप का डिज़ाइन डालेंगे बैक साइड में। आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं ये डिज़ाइन। तो रेडी लेंथ हम लेंगे नेक की नौ इंच। उसके बाद एक बॉक्स बना लेंगे। यहाँ से एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लिया हमने बुकरम पे। नेक की चौड़ाई तीन इंच लेंगे। अब इसमें कुछ इस तरह से शेप दे देंगे। यहाँ पे इस तरह का एक शेप दे देंगे। आप कोई भी शेप इसमें बना सकते हैं, हार्ट शेप भी आप बना सकते हैं। यहाँ से आपको जॉइंट कट नहीं करना है। अब एक कपड़े पे इसे पेस्ट कर लेना है। इस तरह से इसे फोल्ड करना है, एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेते हुए चारों तरफ से आपको फोल्ड कर लेना है, जैसे कि नॉर्मल नेक पे पर करते हैं ना, उसी तरीके से। अब इसे सेंटर से फोल्ड किया हमने, मार्क कर लेना है। इस पे भी हमने सेंटर से मार्क किया है बैक पार्ट पे। अब इसके ऊपर इस नेक को रख देंगे। यहाँ से आपको पहले एक सिलाई लगा लेनी है, फिर उसके बाद ये शी शेप में आपको सिलाई लगानी है। सिलाई लगाने के बाद इसे यहाँ से कट लगाएंगे पहले। अब इस पार्ट को निकाल के हटा देंगे, जो हमारा एक्स्ट्रा पार्ट है इसे निकाल दिया। अब पूरे राउंड पे हमने कट लगाने हैं ताकि इजीली ये टर्न हो जाए। इस तरह से टर्न किया हमने, कच्चा बखिया लगा देंगे इस पर, बाद में आप तुरपाई करेंगे इस पर। इस तरह से आपको रखना है। ऊपर की साइड कॉलर आ जाएगा। अब यहाँ पे प्लेट डाल देनी है। यहाँ पे मैंने प्लेट डाल के बैक पार्ट को कर लिया है कंप्लीट। अब आती है मेन बारी इसकी फ्रंट पार्ट की। तो बैक पार्ट हटा देना है, फ्रंट पार्ट को लेना है। अब यहाँ पे मैं इसे बनाऊंगी पेस्टिंग पे। फ्रंट पार्ट आप पेस्टिंग पेपर से बनाएं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा अगर आप बिगनर हैं तो। तो हमने इसके हिसाब से ही पेस्टिंग ली है। तो साढ़े दस इंच यहाँ पे लेंथ आ रही है टोटल, और यहाँ से जो लेंथ आ रही है वो आ रही है साढ़े छः इंच। अब यहाँ से ऊपर से जो लेंथ है वो साढ़े चार इंच है, तो हम पेस्टिंग पे भी साढ़े चार इंच पे निशान लगा लेंगे। उसके बाद साढ़े छः इंच आ रहा है यहाँ पे, तो हम यहाँ से भी इसी तरीके से सेम ड्राफ्टिंग करेंगे हम, बिल्कुल सेम। आप चाहें तो इसे रख के छाप भी सकते हैं। अब इसको हमने सीधा निशान लगा लिया। अब इसकी चौड़ाई रखेंगे तीन इंच।
क्योंकि फ्रंट ओपन ब्लाउज़ है तो हाफ़ इंच हमारा पट्टी में भी जाएगा, नेक की चौड़ाई कम हो जाएगी। अब जितना यहाँ पे चौड़ाई है उतना ही हम इसमें भी रखेंगे। हाफ़ इंच हमने एक्स्ट्रा लिया है क्योंकि हाफ़ इंच ना जब हम तुरपाई की पट वो लगाएँगे ना हुकाई की पट्टी तो उसमें जाएगा तो हाफ़ इंच नेक की चौड़ाई कम हो जाएगी, तो आपको हाफ़ इंच बढ़ा के लेना है। गाइज़ अब आपको इस तरह का शेप देना है। अब इसको एक एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेते हुए हमें बिल्कुल इसी शेप में मार्क करना है पेस्टिंग पे। बिल्कुल हमने सिमिलर ही ड्राफ्टिंग करनी है। अब इसकी कटिंग कर दी मैंने। अब इसे कपड़े पे हम पेस्ट करेंगे और साथ ही साथ इसके बीच वाले पार्ट को भी हमने पेस्ट करना है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, इसे हम पेस्ट करेंगे ताकि इसकी चौड़ाई जो है वो ज़्यादा ना हो जाए। जो लोग बिगनर हैं ना उनके हिसाब से मैं बता रही हूँ इस वीडियो में, तो पूरा देखना इस वीडियो को। अब इसे हम पेस्ट कर लेंगे। पेस्ट करने के बाद इस कपड़े को हम फोल्ड करेंगे और यहाँ पे कट लगाना है ताकि फोल्ड करने में झोल बिल्कुल भी ना आए। तो इस तरह से आपको पूरे नेक को फोल्ड कर लेना है जैसे नॉर्मल हम बुकरम का नेक बनाते हैं। अब इस बीच वाले पार्ट को हम रिमूव कर देंगे। ये हमने इसलिए पेस्ट किया था ताकि नेक की जो चौड़ाई है वो बढ़ ना जाए। अगर आप इसे नहीं लगाते तो चौड़ाई इसकी बढ़ जाती। अब इसकी जो चौड़ाई है वो मेंटेन है हमारी। उसके बाद सेंटर से फोल्ड करके हम कट कर देंगे। तो यहाँ पे दो पार्ट हो गए हैं हमारे पास। अब फ्रंट के दोनों पार्ट पे इस तरह से रखेंगे। सीधी साइड पे हम रखेंगे इस नेक को, क्योंकि पलटने के बाद उल्टी साइड ये चला जाएगा। तो पहले यहाँ से इसी शेप में आपको सिलाई लगानी है दोनों पार्ट में। दोनों एक साथ आप बनाएं और इसे सुई से पिनअप कर लें पहले। तो यहाँ मैंने सिलाई लगा ली है। अब हाफ इंच को छोड़ते हुए आपको ये कट कर देना है। गाइस कट करने के बाद इसमें नोचेस लगाने हैं ताकि इजीली ये टर्न हो जाए। नोचेस लगाने बहुत ज़रूरी हैं। अब इसको इस तरह से रख के सिलाई यहाँ पे लगानी है, बिल्कुल इसको टच करते हुए। प्रॉपर फोल्ड नहीं करना है, बस यहाँ पे टच करते हुए सिलाई लगाएंगे। अब इसे हम प्रॉपर फोल्ड करेंगे, लेकिन पूरा फोल्ड नहीं करेंगे, सिर्फ शोल्डर तक। ऊपर का चार इंच हमने छोड़ देना है। ये हम इसलिए छोड़ेंगे ताकि हम कॉलर को अच्छे से अटैच कर सकें। दोनों पार्ट हमने बना के रेडी कर लिए हैं। इतना हमने छोड़ दिया है ऊपर का चार इंच तक। अब यहाँ पे इसको इस तरह से निशान लगाएंगे जहाँ तक ये हमारा बुकरम है, और उसके बाद हाफ इंच एक्स्ट्रा लेंगे हम। जो निशान लगाया है ना, उसके बाद एक निशान इस तरह से लगाएंगे और हाफ इंच हमने एक्स्ट्रा लगाना है यहाँ से। यहाँ से हाफ इंच लगाने के बाद बाकी हमने कट कर देना है। तो कैसे करना है वो चीज़ आप देखिएगा, क्योंकि एक्स्ट्रा हमें ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हमें यहाँ तक ही इसकी ज़रूरत है। हाफ इंच हमारे स्टिचिंग में जाएगा, उसके बाद जो आएगा उसे हम हटा देंगे। अब यहाँ पे फ्रंट पार्ट में शोल्डर डाउन करने हैं एक इंच। तो शोल्डर डाउन अब आपको करने हैं, कटिंग के समय नहीं करने थे। यहाँ पे नेक बनाने के बाद हम शोल्डर की कटिंग करेंगे इस तरह से।
तो एक इंच हमने बैक पार्ट में भी डाउन किए हैं तो फ्रंट में भी हम एक इंच ही डाउन करेंगे। अब आप देखेंगे ये बुकरम के साथ हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा रखा है। अब इसी तरीके से हम दोनों पार्ट में कटिंग कर लेंगे। अब डालेंगे प्लेट्स। जो सिंपल ब्लाउज़ में हम प्लेट डालते हैं ना, सेम वैसे ही डालनी है आपको। तो सभी प्लेट हमने डाल लेनी है। अब हमने बैक पार्ट के ऊपर फ्रंट पार्ट को रखना है इस तरह से। दोनों की सीधी साइड अंदर की ओर रहेगी। अब इसकी स्टिचिंग करनी है शोल्डर की, तो यहाँ से इस तरह से आपको शोल्डर की स्टिचिंग करनी है। यहाँ पे आपको ध्यान से देखना है, इस तरह से आपको ये शोल्डर अटैच करना है। यहाँ पे सुई को नीचे करेंगे क्योंकि कॉर्नर आ जाता है यहाँ पे। अब जो बैक पार्ट का सेंटर है ना, वहाँ तक आपको यहाँ तक ले जाना है, यहाँ तक आपको सिलना है इसे। बहुत ही स्लो प्रोसेस से आपको करना है। अब सेम हमने दूसरी साइड के शोल्डर को भी अटैच करना है। इस तरीके से पहले आपको आधा सिल लेना है अगर आप बिगनर हैं तो। डिटेल में मैंने यहाँ पे आपको बताया है, इस तरह से आपको सिलना है इसे। यहाँ पे कॉर्नर आएगा ना तो सुई को नीचे करके फिर आपको हल्का सा स्लो प्रोसेस से करें। अब इन दोनों को इस तरह से पकड़ना है। जहाँ पे हमारा सेंटर है ना वहीं पे आपको सिलाई लगानी है। फिर पहले से आपको इसे कट नहीं करना है, इस तरह से सिलाई लगाएं और इसको पकड़ के देखना है आपको। तो मैंने इसलिए किया है क्योंकि मुझे पता है कितना आना है, लेकिन आप पहले से कट ना करें, इस तरह से पकड़ के देखें। अब आप देख रहे हैं ना ये बड़ा हो रहा है, तो मैं वापस से इसमें एक सिलाई लगा दूंगी। अगर आप पहले से ही कट कर देंगे और बिगनर हैं तो ये छोटा हो जाएगा, फिर इसका कुछ नहीं हो सकता है। तो इस तरह से आप पकड़ के देखें। अब आप देखेंगे ना कंप्लीट आ गया है। अब इस तरह से हम वापस अटैच कर देंगे। तो ये जो दोनों पार्ट है ना दोनों साइड कर देने हैं ताकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा मोटा ना हो। अब मैं इस पर ओवरलॉक करूँगी पहले। आप देख रहे हैं ना कॉलर का सेंटर बिल्कुल बैक पार्ट के नेक के सेंटर पे आ रहा है। इसी तरीके से आपको लाना है, आगे पीछे नहीं आएगा। अब ये जो कॉर्नर है यहाँ पे कट लगाने हैं आपको, क्योंकि कट नहीं लगाएंगे तो ये अच्छे से सेट नहीं होगा। इस तरह से आपको कट लगाने हैं, दो से तीन कट आप लगा सकते हो। अब मैंने यहाँ पे ओवरलॉक कर लिया है। अब इसको हम इस तरह से फोल्ड करेंगे। तो बिल्कुल सेंटर से हम फोल्ड करना स्टार्ट करेंगे। इस तरह से पहले सेंटर से सेंटर मिला देना है और कच्ची सिलाई लगानी है। पहले हम यहाँ पे कच्ची सिलाई लगाएंगे क्योंकि इसमें हमें तुरपाई करनी है, तो यहाँ पे कच्चा बखिया ही हम लगाएंगे।
और जो इसका शोल्डर है ना वो बैक साइड की ओर निकालना है हमने, ताकि यहाँ पे उठा उठा ना रहे। बाद में हम तुरपाई करेंगे। अब आप देख सकते हैं हमारी जो ब्लाउज़ है वो नेक हमारा बन के कंप्लीट हो गया है। अब ये स्लीवलेस ब्लाउज़ है तो हम और एक पट्टी कट करेंगे और आर्मोल को रेडी करेंगे। सीधी साइड मैंने इस पट्टी को रखा है और एक पट्टी को हल्का सा खींचते हुए इस पट्टी को रखना है और स्टिच करना है। अब इसमें हम कट लगा देंगे हल्के से इस तरह से। अब सिंगल फोल्ड करना है पूरी पट्टी को। अब हम इसे खींचेंगे नहीं, लूज़ छोड़ते हुए सिंगल फोल्ड कर लेंगे। बैक साइड के एक्स्ट्रा कपड़े को हम कट कर देंगे। आप चाहें तो इसे सिंगल फोल्ड करके तुरपाई कर लें या फिर आप इस तरह से सिलाई लगा सकते हैं, जैसे कि मैंने इसमें सिलाई लगा दी है पक्की सिलाई, या फिर आप तुरपाई भी कर सकते हैं। अब हमने दोनों साइड के आर्मोल रेडी कर लेने हैं। अब इस साइड से हम सिलाई लगाएंगे, दोनों को इक्वल पकड़ेंगे और एक बिल्कुल हाफ इंच के गैप पे हम सिलाई लगाएंगे। हाँ, बिल्कुल सीधी साइड से हमने लगाई है, जी हाँ। अब आपको एक पट्टी अटैच करनी है जो कि पूरे ब्लाउज़ में हम अलग से अटैच करेंगे। रेड इसी में हम फोल्ड नहीं करेंगे कपड़े को, हम पट्टी अलग से लेंगे। एक स्ट्रेट पट्टी लेनी है। हाफ इंच पट्टी बाहर निकाल दी है मैंने। अब इसको सीधी साइड से रख के हम पूरे ब्लाउज़ पे अटैच कर देंगे। अब इसे हम सिंगल फोल्ड किए हैं अभी पट्टी को। अब चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है आपको, जो भी आपका चेस्ट का फोर्थ पार्ट रहेगा ना, यहाँ पे कमर का फोर्थ पार्ट लेना है। अब इसमें आपको दोनों साइड मार्क कर लेना है और जो आई पट्टी है ना उसको छोड़ देना है। फिटिंग का अपना निशान लगाया ना उसी पे आपको सिलाई लगा देनी है। अब आप देखेंगे जो पट्टी है ना इसको इस तरह से हमने लगाया था। अब इसे प्रॉपर फोल्ड कर देंगे। पहले आपको कमर चेक कर लेनी है, कमर का जो भी मेज़रमेंट है वो ठीक से आया है या नहीं। उसके बाद आपको ये फाइनल सिलाई लगानी है जो पट्टी को फोल्ड करने की हम लगाते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे मेरा स्लीवलेस ब्लाउज़ बनके कंप्लीट हो गया है। यहाँ पे मैंने हुकाई भी कर लिया है इस ब्लाउज़ में। अभी मैंने इस पर आयरन नहीं किया है। तो फ़िलहाल आप देख सकते हैं ब्लाउज़ का जो फाइनल लुक है वो कुछ इस तरह का नज़र आएगा आपको। कैसी लगी आपको halter neck blouse की वीडियो? Thank you.